ज़रूरत पड़ने पर अपने ही काम आते हैं। दवाइयाँ और ज़रूरी सामान अपने नज़दीकी मेडिकल स्टोर से ही मंगवाएँ। लोकल को सपोर्ट करें, डाउनलोड करें आयु ऐप, सबसे तेज़, सबसे भरोसेमंद।
ब्रेक के बाद आपका स्वागत है और अब बात करते हैं अमेरिका में राष्ट्रपति चुनाव। इसको लेकर मतदान तो खत्म हो चुका है, लेकिन अब वोटों की गिनती जारी है और शुरुआती रुझान आना जारी है। अभी तक की बात की जाए तो डेमोक्रेट्स पार्टी की तरफ से राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार Joe Biden काफी आगे चल रहे हैं और वो धीरे-धीरे बहुमत के करीब भी पहुंच रहे हैं, जबकि राष्ट्रपति Donald Trump पिछड़ते हुए नजर आ रहे हैं। सिर्फ अमेरिका ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया की नजर अमेरिका के चुनावी नतीजों पर टिकी हुई है। और यह जरा देखिए, टैली को देखिए, 223 Biden के पास है और Trump सिर्फ एक सौ छियासठ। मैजिकल फिगर राष्ट्रपति बनने के लिए, व्हाइट हाउस पहुंचने के लिए 270 चाहिए, यानी कि सिर्फ 37 वोट पीछे Biden अभी मैजिकल फिगर को टच करने से। Trump अभी बहुत पीछे हैं, Trump को अभी भी यहां से 104 चाहिए जो लगभग नामुमकिन है। और इस दौरान आपको बता दें कि Biden काफी हद तक Trump को पछाड़ते हुए नजर आ रहे हैं। उसके पीछे की बहुत सी वजह हो सकती हैं। वजह यह भी हो सकती है कि बहुत से इलाके ऐसे हैं जहां पर भारतीय मूल के नागरिक एक एक्स फैक्टर के तौर पर इस इलेक्शन में नजर आए और उसके पीछे की वजह कमला हैरिस, भारतीय मूल की नागरिक, जो Biden के समर्थन में और इस दौरान इलेक्शन में काफी हद तक वो भारतीय मूल के नागरिक और इसके अलावा एशिया के नागरिक उनको Biden की तरफ आकर्षित करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती नजर आई। और यही वजह थी कि अमेरिका के अंदर जो इस बार वोटिंग परसेंटेज रहा वो सड़सठ फीसदी के आसपास रहा, यानी कि लगभग 16 करोड़ के आसपास अमेरिकन ने वोट किया और अब उसका असर भी दिखाई दे रहा है, क्योंकि Biden दो सौ सैंतीस और Trump 204, ये ताजा आंकड़ा इस वक्त आ चुका है। और इसमें काफी हद तक जो अंतर था Biden और Trump के बीच वो पटता हुआ दिखाई दे रहा है, क्योंकि वहां जिस तरीके से राज्यों में वोट होते हैं, पूरे के पूरे राज्यों के अंदर वोट एक तरफा चले जाते हैं। जैसे फ्लोरिडा के अंदर जो वोट पड़े उन्होंने Biden और Trump के बीच के अंतर को काफी हद तक कम किया और उसका असर अब दिखाई भी दे रहा है। जो अंतर अभी तक दोनों के बीच में लगभग 70 वोट का था वो अब घटकर सिर्फ 23 वोट का रह चुका है। Biden 227 और Trump 204। बहुमत के लिए सिर्फ 43 के आसपास Biden पीछे चल रहे हैं। और अगर बात Trump की की जाए तो Trump को यहां से भी मैजिकल फिगर यानी कि 270 पहुंचने के लिए अभी भी छियासठ वोटों की जरूरत है। मामला काफी नजदीकी है। अभी भी बहुत से राज्य ऐसे होंगे जो इस पूरी तस्वीर को बदल सकते हैं और जहां काउंटिंग चल रही है।
तो ट्रंप 204 हैं और अगर वो हारते हैं तो उसके पीछे बहुत सी वजह हो सकती है। एक वजह यह हो सकती है कि कमला हैरिस का Biden की तरफ झुकाव, उनको समर्थन करना, और दूसरा ट्रंप ने जिस तरीके से कोरोना काल में अमेरिका के अंदर लॉकडाउन सबसे देरी से किया और इस वजह से लाखों लोगों की जान गई, उन्होंने सीधे सीधे कहा कि आपको नौकरी चाहिए या फिर आपको मास्क चाहिए। ये चुनाव बहुत अजीबोगरीब था क्योंकि जिस वक्त पूरा विश्व लॉकडाउन में था, जिस वक्त पूरे विश्व की प्राथमिक जिम्मेदारी जो थी वो जिंदगियों को बचाने की थी, उस दौरान ट्रंप ना खुद मास्क इस्तेमाल कर रहे थे और ना ही अमेरिकन्स को मास्क इस्तेमाल करने के लिए कह रहे थे। उन्होंने चुनाव के दौरान ही अमेरिका ने भारत को लेकर भी बयान दिया और भारत को गंदा देश कहा था, जिसका फायदा Biden ने उठाया था। उन्होंने इस बयान की निंदा की थी और ये वो दरअसल फैक्टर होंगे जो इस पूरे चुनाव को बदल सकते हैं। हालाँकि ट्रंप पांच साल से वहां राष्ट्रपति हैं, उनको आज तक के इतिहास में सबसे झूठा राष्ट्रपति भी कहा गया। एक रिपोर्ट छपी जिसमें कहा गया कि हर दस सेकंड में ट्रंप झूठ बोलते हैं। ये तमाम वो मुद्दे हैं जो ट्रंप के खिलाफ जा सकते हैं। इसी तरीके से Biden, उनके भी कई ऐसे बयान जिनको लेकर कंट्रोवर्सी हुई। और 100 साल का इतिहास जब हम निकालते हैं अमेरिका का, तो एक दिलचस्प किस्सा भी नजर आता है। फ्लोरिडा के अंदर जो भी बढ़त बनाता है, जिसको भी वोटिंग परसेंटेज ज्यादा मिलता है, वो अमेरिका का राष्ट्रपति बनता है। इस बार अगर फ्लोरिडा के परिणाम की बात की जाए तो इक्यावन फीसदी के आसपास वोट जो मिले हैं वो ट्रंप को मिले हैं। Biden फ्लोरिडा में उनसे पिछड़े हैं, लगभग बयालीस फीसदी के आसपास वोट Biden को मिले हैं। लेकिन उससे उल्टा यहां पर परिणाम दिखाई दे रहा है, दो सौ सत्ताईस Biden और दो सौ चार ट्रंप। अब अगर फ्लोरिडा के साथ जो सौ साल का इतिहास है वो अगर कंटिन्यू होता है तो फिर ट्रंप के लिए किसी चौंकाने वाले आंकड़े से कम नहीं होगा, क्योंकि तेईस के आंकड़े को पछाड़ना ट्रंप के लिए एक चुनौती और Biden के लिए इसको मेंटेन करना, आगे बढ़ना, ये अपने आप में एक चुनौती है।